जहिन दोस्तों आसकरता हम सभी मेरे मित्रगड़ चुंगे दरसल दोस्तों दुनिया के किसी भी देश के पास यानि की जिन भी देशों के पास पुराने फाइटर जेटों का जखीरा है और यदि वे नए फाइटर जेटों को पाने के लिए संगर्स कर रहे हैं जो भी कम बजट वाले देश अपनी वायू सेना को अत्याधुनिक बनाना चाहते हैं जो भी देश अपनी वायू सेना को नए फाइटर जेटों से लेस करना चाहते हैं दरसल दोस्तों ये कहना है तेजस fighter jet को उड़ाने वाले दिगज fighter हो का यानि कि तेजस fighter jet को उड़ाने वाले हर pilot का कहना है ये लेकिन दोस्तों यहाँ पे सवाल खड़ा ये होता है कि कम कीमत में तेजस fighter jet एक बहतरीन विकलप कैसे बन सकता है तो दोस्तों इसका सीधा सा जवाब है कि तेजस fighter jet का जो जीवन चक्रा है वो अपने पर्तिधंदी यानि कि इसका जो सीधा पर्तिधंदी देश है वो है चैना का JF-17 डबल इंजन fighter jet और तेजस fighter jet दुनिया का पहला ऐसा fighter jet है जो कि कम बजट में होने के बावजूद भी पच्चमी देशों के fighter jet को ना सिर्फ टकर दे रहा है हर मामले में बलकि अपने missile package के मामले में भी सोदेसी missile के बदोलत ना सिर्फ पच्चमी देशों के fighter jet के package को पूरी तरीके से चुनाओ की भी कबिलियत रखता है जैसे की short range guided missile, beyond visual range missile, anti radiation missile, smart guided, साथी ब्रह्मोस NG जैसी smart guided missile भी सामिल है यही करण है दोस्तों जो यूरोपिये महेंगी टेकनलोजी को नहीं खरे सकते ऐसे देसों के लिए सौधी सिफ तेजस fighter jet एक बहतरी और एक सकती साली fighter jet बन के सामने आता है औ और दोस्तों इसी बात से अंदाजा लगाया जासकता है कि तेजस fighter jet की लोग पुरियता दुनिया पर में कितनी ज़्यादा बढ़ गई है बाकिस पूरे खटना करें महाँ सभी मित्रगड़ों के क्या विचार है कमेंट्स का जरूर बता है